नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
29 नवंबर से रद्द हो जाएंगी ट्रेनें, एक मार्च तक मुश्किल होगा सफर। ट्रेनों में सफर करने वाले यात्रियों की परेशानी 29 नवंबर से बढ़ने वाली है। बता दें यह परेशानी 1 मार्च 2022 तक बनी रहेगी। भारतीय रेलवे ने कोहरे के दौरान दर्जनों ट्रेनों को रद्द करने का ऐलान सितंबर के अंतिम सप्ताह में ही कर दिया था। अब 29 नवंबर से ट्रेनों का रद्द होना शुरू हो जाएगा। ट्रेनों के रद्द होने से कई महीनों तक यात्रियों को परेशानी झेलनी होगी। बता दें रेलवे ने जिस ट्रेनों को रद्द की है उनमें पंजाब जाने वाली कई ट्रेन शामिल हैं। साथ ही दिल्ली, उत्तर प्रदेश और राजस्थान की ट्रेन भी शामिल हैं। बता दें धनबाद, गोमो और बोकारो होकर चलने वाली ट्रेन के साथ साथ बिहार से चलने वाली कई महत्वपूर्ण ट्रेन के पहिए भी कोहरे में थमे रहेंगे। ऐसी भी ट्रेन है जो गंतव्य के बजाय बीच के स्टेशन तक जाएगी और कहीं से लौटेगी। तीन से छः दिसंबर तक बारिश। ग्रामीण कृषि मौसम सेवा के अंतर्गत कृषि विज्ञान केंद्र खूंटी स्थित जिला कृषि मौसम इकाई खूंटी के द्वारा भारत मौसम विज्ञान विभाग नई दिल्ली से प्राप्त मौसम पूर्वानुमान आंकड़ों के आधार पर आग्रह किया गया है कि आने वाले दिसंबर माह के प्रथम सप्ताह में तीन से छः तारीख के बीच मध्यम से तेज दर्ज की बारिश होने की संभावना है। इस दौरान अधिकतम तापमान तेईस डिग्री सेल्सियस, वहीं न्यूनतम तापमान बारह डिग्री सेल्सियस, अधिकतम आर्द्रता नब्बे, न्यूनतम आर्द्रता पचहत्तर एवं हवा की गति सामान्य से अधिक रहने के साथ आसमान में गहरे बादल छाए रहेंगे। स्कूल कॉलेजों में प्रशिक्षित शारीरिक शिक्षकों की नियुक्ति की मांग। झारखंड प्रशिक्षित बेरोजगार शारीरिक शिक्षक संघ की राज्य स्तरीय बैठक रविवार को मोराबादी मैदान स्थित ऑक्सीजन पार्क में संघ के प्रदेश अध्यक्ष प्रभात कुमार की अध्यक्षता में हुई। इसमें निर्णय लिया गया कि 16 दिसंबर से होने वाले झारखंड विधानसभा सत्र में विधायकों के माध्यम से प्रश्नकाल के दौरान प्रश्न कराने की मांग को लेकर झारखंड के पक्ष व विपक्ष के विधायकों से मिलकर मांग पत्र सौंपा जाएगा। संघ की मांग है कि राज्य के प्रत्येक प्राथमिक, मध्य, उच्च और प्लस टू स्कूलों, कस्तूरबा गांधी विद्यालय, आवासीय स्कूल, मॉडल स्कूल व प्रोजेक्ट स्कूल में एक एक प्रशिक्षित बेरोजगार शारीरिक शिक्षक की नियुक्ति किया जाए। साथ ही सभी कॉलेजों व विश्वविद्यालय में एक एक प्रशिक्षित बेरोजगार शारीरिक शिक्षकों की नियुक्ति की जाए। स्कूलों से वंचित छात्रों के लिए चलेगी विशेष कक्षा। राज्य के आउट ऑफ स्कूल और ड्रॉप आउट बच्चों के लिए विशेष कक्षा एक दिसंबर से संचालित होगी। इसे लेकर झारखंड शिक्षा परियोजना ने सभी जिलों को पत्र भेजा है।
इसके लिए विशेष प्रशिक्षण केंद्र बनाए गए हैं जो सेतु गाइड केंद्र कहलाएंगे, जहां 25 से 30 बच्चों का नामांकन होगा और इनका संचालन 3 से 9 माह तक के लिए होगा। इसके बाद बच्चों का नामांकन विद्यालय में कराया जाएगा। बता दें, इन केंद्रों को स्कूल में ही खोलने को लेकर प्राथमिकता दी जाएगी। केंद्र संचालन के लिए सेवानिवृत्त शिक्षकों का चयन होगा। इनके नहीं मिलने पर अन्य व्यक्तियों को चुना जाएगा। शिक्षक को हर माह प्रति बच्चा पाँच सौ रुपये का भुगतान होगा। वहीं प्रति माह देय मानदेय के पचहत्तर फीसदी मानदेय का भुगतान माह के अंत में होगा। वहीं पच्चीस फीसदी राशि बच्चों के स्कूल में नामांकन के बाद दी जाएगी। नक्सलवाद पर नकेल के लिए पुलिस चला रही पोस्टर अभियान। झारखंड की लोहरदगा पुलिस ने उग्रवादियों की गिरफ्तारी के लिए पोस्टर अभियान शुरू किया है। जगह जगह पोस्टर चिपकाकर लोगों से आग्रह किया जा रहा है कि उग्रवादियों से संबंध में कोई भी सूचना हो तो इसकी जानकारी पुलिस को दे। सूचना देने वालों को इनाम दिया जाएगा। पुलिस उग्रवादी प्रभावित इलाकों में घूम घूम कर जगह जगह पोस्टर चिपका रही है। पुलिस अधीक्षक दीपक पांडे ने कहा कि समाज में नक्सलवाद के कारण रुके विकास को बढ़ावा तभी संभव है जब नक्सलवाद खत्म होगा और इसे खत्म करने में पुलिस प्रशासन को लोगों का सहयोग चाहिए। कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रोन के बीच अच्छी खबर, सुपर वैक्सीन की तैयारी। कोरोना वायरस के नए वेरिएंट ओमिक्रोन से गंभीर खतरे की आशंका के बीच अच्छी खबर है कि भारत के council of scientific and industrial research के वैज्ञानिक ने कोरोना के हर प्रकार के वेरिएंट से लड़ने के लिए सुपर वैक्सीन तैयार करने की टेक्नोलॉजी विकसित की है। बता दें, अमेरिका में जिस मैसेंजर राइबोन्यूक्लिक एसिड तकनीक के इस्तेमाल से अमेरिकी दवा कंपनी का फाइजर और दूसरा टीका मॉडर्न तैयार किया गया था, उसी एमआरएनए तकनीक को भारतीय वैज्ञानिक ने भी विकसित कर लिया है। इसमें सीएसआईआर के वैज्ञानिकों ने अहम भूमिका निभाई है। झारखंड में 25 लाख के इनामी उग्रवादी दिनेश गोप के दस्ते से दूसरी मुठभेड़, घेराबंदी जारी। झारखंड के पश्चिमी सिंहभूम में जिला पुलिस व सुरक्षा बलों के प्रतिबंधित नक्सली संगठन पीएलएफआई के सुप्रीमो व 25 लाख के इनामी दिनेश गोप एवं उसके सदस्यों के साथ दूसरी दिन शनिवार को भी करीब आधा घंटा तक मुठभेड़ हुई। दो दिनों में इस दस्ते के साथ यह दूसरी मुठभेड़ थी। बता दें, शनिवार को पूर्वाह्न करीब ग्यारह बजकर तीस मिनट में गोइलकेरा थाना अंतर्गत लेपा पहाड़ पर पीएलएफआई प्रतिबंधित संगठन के उग्रवादियों एवं सीआरपीएफ साठ बटालियन थाना प्रभारी गोइलकेरा व जिला बल के साथ फिर से मुठभेड़ हुई।
झारखंड मुक्ति मोर्चा का केंद्रीय महाअधिवेशन 18 दिसंबर को रांची में। झारखंड मुक्ति मोर्चा का केंद्रीय महाअधिवेशन 18 दिसंबर को रांची में आयोजित किया जाएगा। बता दें, महाअधिवेशन को लेकर अभी से ही तैयारियां आरंभ कर दी गई है। संविधान संशोधन और राजनीतिक प्रतिवेदन के साथ साथ संगठन के आगामी कार्यक्रम तय करने के लिए समितियों का गठन भी किया गया है। सभी समितियों के संयोजक कार्यकारी अध्यक्ष हेमंत सोरेन होंगे। ये महाअधिवेशन सीएम के निगरानी में होगा। बता दें, इसकी जानकारी महासचिव विनोद पांडे ने सूचना जारी कर की है। बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष ने जेपीएससी पर लगाया झारखंड का सिर झुकाने का आरोप। प्रदेश भाजपा ने एक बार फिर झारखंड लोक सेवा आयोग की सातवीं सिविल सेवा प्रारंभिक पीटी परीक्षा से जुड़ी विसंगतियों का मामला उठाते हुए राज्य सरकार और जेपीएससी चेयरमैन की कार्यशैली पर सवाल उठाया है। रविवार को प्रदेश मुख्यालय में प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने पीटी परीक्षा से जुड़ी विसंगतियों का उठाते हुए कहा कि जेपीएससी के कारनामे से पूरे देश में झारखंड शर्मसार हुआ है। झारखंड में कोरोना के 20 नए केस मिले हैं, जबकि 20 मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। भारत में सतासी सौ चौहत्तर नए केस मिले हैं, जबकि चौरानवे सौ इक्यासी मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या एक लाख सात हज़ार छिहत्तर है। धन्यवाद।